नमस्कार दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग ठीक हैं। दोस्तों, आज के इंडियन एक्सप्रेस के पहले पन्ने पे एक समाचार प्रकाशित हुआ है जिसके प्रति मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। राजस्थान के हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में Vinod Bamnia नामक 21 वर्ष के दलित युवक की पीट पीट करके हत्या कर दी गई है। मित्रों, कई बार आश्चर्य भी होता है कि 21वीं सदी में भी जातिगत हिंसा का ये प्रारूप जो है वो आज भी जीवित है। ये बहुत दुखद है, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। हम लोगों ने आग्रह किया है नेशनल एससी कमीशन से, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से कि अविलंब संज्ञान लिया जाए, जांच प्रक्रिया प्रारंभ की जाए और दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। पर दोस्तों, एक और चीज़ जो इस माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं कि आखिरकार ऐसा क्यों होता है कि जिस प्रदेश में Congress party शासन में है, वहां के दलितों के विरोध में या दलितों के खिलाफ कोई अन्याय या अत्याचार का मामला आता है तो वो खबर नहीं बनाई जाती है, और गैर कांग्रेस शासित प्रदेशों में अगर दलितों के खिलाफ दुर्भाग्यपूर्ण अन्याय और अत्याचार के मामले आते हैं तो उस पर नेशनल और इंटरनेशनल आउटरीच का प्रयास किया जाता है। ये बहुत दुखद है। दोस्तों, हमें ये समझने की आवश्यकता है कि Congress party का इतिहास रहा है, वो धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, वर्ग के नाम पे एक संघर्ष का भाव, एक वैमनस्य का भाव पैदा करती है और उस फॉल्ट लाइंस पर अपने पॉलिटिक्स को लगातार करती आई है। इसलिए दोस्तों, हम सबको कॉशियस रहना है, हम सबको सावधान रहना है। भविष्य में भी Congress party और उनके द्वारा जो पोषित बुद्धिजीवी वर्ग है वो आने वाले समय में ये भरसक प्रयास करेंगे कि हमारे समाज को कैसे तोड़ा जाए, जो हमारा एकता है, जो हमारी अखंडता है, उसको कैसे विघटित कर उससे राजनीतिक लाभ उठाया जाए। बार बार हम लोगों ने पिछले छह सात वर्षों में देखा है कि इस प्रकार Congress party और उनका जो establishment है वो तुरंत एक्टिवेट हो जाता है, लेकिन ऐसे मामले में जब कांग्रेस रूल्ड स्टेट में दलितों के खिलाफ अन्याय और अत्याचार के मामले सामने आते हैं तो उनका सामने नहीं आना, ये उनके दोहरे मापदंड, उनकी हिपोक्रेसी और उनकी मैनिपुलेटिव पॉलिटिक्स का एक परिचायक है। हम सबको सावधान रहना है और हम सबको ये भी सुनिश्चित करना है कि ऐसे मामले भविष्य में ना आए। अगर आते हैं तो किस प्रकार सख्त से सख्त दोषियों के खिलाफ कार्रवाई हो या।